नमस्कार, बुयनोस दियास मेरे मित्र पैद्रो साचेजी के उनकी पहली भारत की यात्रा है आज से हम भारत और स्पेन की पार्टर्शिप को नई दिशा दे रहे हैं हम C295 ट्रांस्पोर्ट एरकाप के प्रोडक्शन की फैक्टरी का शुभारम कर रहे हैं यह फैक्टरी भारत स्पेन समंधों को मजबूती देने के साथ ही मेक इन इंडिया, मेक फ़र दे बॉल्ड इस मीशन को भी ससक्त करने वाली है मैं एरबस और ताटा की पूरी टीम को बहुत बहुत शुबकामनाई देता हूँ कुछ समय पहले ही हमने देश के महान सपूत रतन ताटा जी को खोया है रतन ताटा जी आज अगर हमारे बीच होते तो शायद सरवादी खुशी उनको मिलती लेकिन उनकी आत्मा जहां भी होगी वो आज प्रसनता का अनुभव करते होंगे साथियों सी टू नाइन फाई एरक्राप के फैक्टरी नए भारत के नए वर्क कल्चर की उसको भी रिफ्रेक्ट करती है आज किसी भी योजना के आइडिया से लेकर एजुकेशन तक भारत की स्पीड से काम कर रहा है यह यहां दिखाई देता है दो साल पहले अक्तूबर मेही महिने में इस फैक्टरी का निर्माण शुरू हुआ आज अक्तूबर महिने में ही यह फैक्टरी अब एरक्राप के प्रोडक्शन के लिए तयार है मेरा हमेशा से यह फोकस रहा है कि प्लानिंग और एग्जिकुशन में अनावश्यक देरी न हो जब मैं गुजरात का सीएम था तब यहीं बडोजरा में ही बंबाडियर ट्रेन कोज बनाने के लिए फैक्टरी लगाने का फैसला हुआता है इस फैक्टरी को भी रिकॉर्ड समय के भीतर ही प्रोडक्शन के लिए तयार किया गया था आज इस फैक्टरी में बने मेट्रो कोच हम दूसरे देशों को भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं मुझे पुरा विश्वास है कि भविश्य में इस एरका फैक्टरी में बने बिमान दूसरे देशों को भी एक्सपोर्ट किये जाएंगे Friends, प्रसित्य स्पेनिश कवी, अन्तोनियों मचादो ने लिखा था, Traveller, there is no path, the path is made by walking. इसका भाव यही है कि लक्स तक पहुतें के लिए, जैसे ही हम पहला कदम उठाते हैं, राश्ते अपने आप बनते चले जाते हैं. आज आप देखिए, भारत में Defense Manufacturing Ecosystem नहीं उचाई या छू रहा है. दस साल पहले, अगर हमने ठोस कदम नहीं उठाये होते, तो आज इस मंजिल पर पहुँचना असंभव ही था. तब तो कोई ये कल्पना भी नहीं कर पाता था, कि भारत में इतने बड़े पहमाने पर Defense Manufacturing हो सकती है. उस समय की Priority और पहचांग दोनों Import की ही थी, लेकिन हमने नए रास्ते पर चलना तै किया, अपने लिए नए लक्ष तै किये. और आज इसका नतीज़ा हम सब के आँखों के सामने हैं. साथियों, किसी भी Possibility को Prosperity में बदलने के लिए Right Plan और Right Partnership जरूरी है. भारत का डिफेंस सेक्टर का काया कल्प, Right Plan और Right Partnership का उधारा है. बीते दसक में देश ने ऐसे अनेक फैसले लिए, जिससे भारत में एक Vibrant Defense Industry का विकास हुआ. हमने Defense Manufacturing में प्राइवेट सेक्टर की भागीदारी को विस्तार दिया. पब्लिक सेक्टर को efficient बनाया. ओर्डिनन्स फैक्टरीज को साथ बड़ी कम्पनियों में बदला. DRDO और HAL को शसक्त किया. यूपी और तमिलाडु में दो बड़े Defense Corridor बनाये. ऐसे अनेक निर्णव ने Defense सेक्टर को नई उर्जा से भर दिया. IDEX यानि Innovation for Defense Excellence जैसी स्टीमों ने स्टार्ट अप्स को गती दी. बीते पांच-छे सालों में ही भारत में करीब एक हजार नए Defense स्टार्ट अप बने हैं. बीते दस वर्थों में भारत का Defense Export तीस गुना बड़ा है. आज हम दुनिया के सो से अधिक देशों को Defense Equipment Export कर रहे हैं. साथियों, आज हम भारत में स्कील्स और जॉब क्रियेशन पर बहुत अधिक फोकस कर रहे हैं. एरबस और टाटा के इस फेक्टरी से भी भारत में हजारों रोजगार का निर्मान होगा. इस प्रोजेक्ट के कारण एरकाप के 18,000 पार्ट की इंडिजीनियस मैनिफेक्टरी होने जा रही है. देश के किसी हिस्षे से एक पार्ट मैनिफेक्टर होगा, तो देश के किसी दूसरे हैसे में दूसरा पार्ट मैनिफेक्टर होगा, और ये पांट बनाएगा कौन हमारे माइक्रो और स्मॉल इंडुस्ट्री ये काम करने वाले हमारे MSMEs इस काम का नित्रूत्व करेंगे हम आज भी दुनिया की बड़ी एरकाप पंप्मियों के लिए पांट के बड़े सप्लायर मैंसे एक है इस नई एरकाप फेक्टर्डी से भारत में नई स्किल्स को नए उद्योगों को बहुत बन मिलेगा साथियों आज के इस कारकम को मैं ट्रांस्पोर्ट एरकाप की मैनुफेक्टरिस से आगे बढ़कर के देख रहा हूँ आप सभी ने पिछले एक दसक में भारत के एविएशन सेक्टर की अन्प्रिसिदेंटेड ग्रोथ और ट्रांस्फर्मेशन को देखा है हम देश के सेक्टरो छोटे शहरों पक एर कडिक्टिविटी पहुचा रहे है हम पहले से ही भारत को एविएशन और एमारो डोमेन का हब बनाने के लिए काम कर रहे हैं यह इकोसिस्टिम भविश में मेड इन इंडिया सिविल एरकाप का रास्ता भी बनाएगा आप जानते हैं कि अलग-अलग भारतिय एरलाइन्स ने बारा सो नए एरकाप खरीदने का ओर्डर किया है दुनिया को अब साथ दुनिया की कमपनी किसी और देश का ओर्डर ही नहीं ले पाएगी यानि भविश में बारारत और दुनिया की जरुतों को पूरा करने के लिए सिविल एरकाप की डिजाइन से लेकर मैनुफेक्टरिंग तक इस फैक्टरी की बड़ी भूमिका होने वाली है साथियों भारत के इन प्रयासों में बडोद्रा शहर एक केटलिस्ट की तरह काम करेगा यह शहर पहले से ही MSMES का स्ट्रॉंग सेंटर है यहां हमारी गतिशक्ती उनिवर्सिटी भी है यह उनिवर्सिटी हमारे अलग-अलग सेक्टर के लिए प्रोफेशनल तयार कर रही है बड़ुद्रा में फार्मा सेक्टर एंजिनेरिंग एंड हैवी मशिनरी केमिकल्स एंड फार्मा सिटिगल्स पावर एंड एनर्जी एक्पिप्मेंट ऐसे अनेक सेक्टर से जुड़ी अनेकों कम्पनियां बड़ुद्रा में है अब यह पूरा छेत्र भारत में एवियेशन मैनुफेक्टरिनिंग का भी बड़ा हब बनने जा रहा है और इसके लिए मैं आज गुजराज सरकार को यहां के मुखमंत्री सिमान भुपेंद्र भाई को और उनकी पूरी टीम को उनकी आधुनिक और जोगिक नित्यों के लिए निर्णों के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ उनकी सराना करता हूँ साथियो बड़ुद्रा में एक और खास बात है यह भारत का एक महत्वपून कल्सरल सीटी भी है यह हमारी सांस्कृतिक नगरी है इसलिए आज स्पेन के आप सभी साथियों का यहां वैलकम करने में मुझे विशेश खुशी हुई है बारत और स्पेन के बीच कल्चरल कनेक का अपना महत्व है मुझे आध है फादर कार्लोस वेले स्पेन से आकर यहीं गुजरात में बस गए थे उन्होंने अपने जीवन के पचांस वर्स यहीं बिताए अपने विचारों और लेखन से हमारी संस्कृतिक को समरुत्य किया मुझे उनको कई बार मिलने का सोभाग्य भी मिला उनके महान योगदान के लिए हमने उनको पदमस्री से सम्मानित भी किया अब मैं इतना कह रहा हूँ तब तक किसी के गले नहीं उतरेगा लेकिन हम लोग गुजरात में उनको फादर वालेस कहते थे और वो गुजराती में लिखते थे अनेक गुजराती साहित्य के उनकी किताबे सम्मरुत्य हमारा सांस्कृतिक विरासत है साथियों मैंने सुना है कि स्पेन में भी योगा बहुत पॉपिलर है स्पेन के फुटबल को भी भारत में बहुत पसंद किया जाता है अभी कल जो रियल मैडरिड और बार्सिलोना के बीच मैच हुआ उसकी चर्चा भारत में भी हुई बार्सिलोना की शांदार जीत यहां भी डिस्क्रिसन का विशे रही और मैं आपको गरंट के साथ कह सकता हूँ कि दोनों क्रप्स के फैंस में भारत में उतनी ही नौक जोग भी हुई जीतनी स्पेट में होती है साथियों, फूड, फिल्म्स और फुटबॉल सभी में हमारे रिष्टे स्ट्रॉंग पीपल टू पीपल कनेक्ट से जुड़े हैं मुझे खुशी है कि भारत और स्पेट ने साथ दोजार चब्वीश को इंडिया, स्पेइन, यर अप कल्चर, टुरिजम एंड ए आई के रूप में मनाने का निश्चे किया है साथियों, भारत और स्पेइन की पार्टरशिप एक ऐसे प्रिजम की तरह है जो बहु आया भी है, वाइपरंट है और एवर इवॉल्विंग है मुझे विश्वास है कि आज का ये इवेंट भार और स्पेइन के बीच जॉइन कॉलबरेशन वाले अनेक नए प्रोजेक्स को प्रेरित करेगा मैं स्पेइनिस इंडिस्ट्री और इनोवेटर्स को भी आमंत्रित करूँगा कि वो भारत आए और हमारी विकास यात्रा में हमारे साथी बने एक बार फिर एरबस और टाटा की टीम को इस प्रोजेक्स के लिए बहुत बहुत सुपकामरा है